Assalamu alaikum friends this is King and you are watching King Redact Friends, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे के signal app, signal app को operate कैसे करते हैं और उस पे account कैसे बनाते हैं तो चलिए start करते हैं Google Play Store पे जाना है कहीं पे भी इंटरनेट से साथ करके Signal app को download कर लेना है और इसे install करना है So friends हमारी signal application जो है वो install हो चुकी है हम इसे open करते हैं Okay friends इसको open करने के बाद इसका interface जो है first time बिल्कुल ऐसा होगा So continue करते हैं And continue और इसको जो permissions यह मांगेगा हम उसे allow करेंगे Same WhatsApp की तरह है आप लोग देख सकते हैं आपने simply कुछ भी नहीं करना अपना यहां नंबर इंटर करना है जिस तरह मैं कर रहा हूं And tap करना है next पर जिस तरह के WhatsApp verification code send करता है उसी तरह यही WhatsApp की तरह जो है न वेरिफिकेशन कोड़ सेंड करता है तो आप देख सकते हैं यह मेरी जीमेल से नाम उठा रहा है तो हम इसे अपना नेम देंगे जो के हम रखना चाहते हैं तो मैं इसे अपना नाम दूंगा और और यहां पर आप पिक्चर एड़ कर सकते हैं इस आइकन पर क्लिक करके टेक फोटो भी कर सकते हैं चूस फिरम कैलरी भी कर सकते हैं गृए करायी है अग्यार्ट I'm So friends as You can see, you can see अप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस को आप blur with blur with data क्यूंद कर सकते हैं और desemoji's B summer कर सकते हैं यहां तक कि आप यहां पर टेक्स्ट भी दे सकते हैं यह एक नया फिचर है जो कि इसमें सिग्नल एप में हैं हम सिंप्ली से ओके करेंगे एंद नेक्स्ट करेंगे एंद हेर्स फ्रेंच वार्सब जिस तरह हमसे पिन नहीं मांगता लेकिन इसके लिए रिक्वाइड है एक पिन यह भी एक नया अप्शन है जो कि इसकी तरफ से है आप अगर पिन नहीं रखना चाहते तो नो प्राब्लम आप थ्री टोट्स पे क्लिक करके डिसेबल पिन पे क कर सकते हैं पिन के बगएर यानि कि आपका अकाउंट होगा यह पिन बैसिकली इसलिए होता है कि जब भी आप फर्स टैम अपनी अप्लिकेशन ऑपन करेंगे तो फिर आप जो है वो पिन लगाए बगएर इंटर नहीं हो सकते हैं तो एज यहां स्लाइड करके आप देख सक हुआ है तो फिर यह थी आज के अप्लिकेशन हमारी सिग्नल वाट इस सिग्नल एंड यह किस तरह काम करता है और हम सिग्नल पर अपना काउंट क्रियाट किस तरह कर सकते हैं